आज जो मैं अंडे की रेसिपी बनाने जा रहा हूँ, वैसी टेस्टी रेसिपी शायद ही आपने खाई होगी, तो इस टेस्टी एग मसाला रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे जिसमें हम डाल देंगे पाँच से छः बड़े चम्मच तेल। हमने यहाँ नॉर्मल कुकिंग ऑयल का यूज़ किया है। फिर तेल डालकर हमें तेल को एकदम अच्छी तरह से गर्म कर लेना है और जैसे ही तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए हम इसमें डाल देंगे अंडे। अंडे को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और फ्राई करने से पहले हमें इस पर कट लगा लेना है। अंडे के हम दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा कट लगा लेंगे और हमें इसी तरह सभी अंडे पे कट लगा लेना है। तो हमने सभी अंडे पे कट लगा लिया है। अब हम इन्हें गरम तेल में डाल देंगे। अंडे डालने के बाद हम इस पे डाल देंगे एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अंडे पे कट लगाने से जब हम ग्रेवी बनाएंगे तब मसालों का फ्लेवर अंडे के अंदर तक जाएगा। हल्दी पाउडर डालने के बाद हम अंडे को धीरे-धीरे चलाकर सभी साइड से फ्राई कर लेंगे। अंडों को हम बहुत ही हल्के हाथों से फ्राई करेंगे, वरना ये टूट भी सकते हैं, या फिर आप अंडों को एक-एक करके भी फ्राई कर सकते हैं। और गैस को हमें लो फ्लेम पे ही रखना है। तो अंडा फ्राई हो चुका है। अब इसका फ्लेम बंद करके हम ग्रेवी की तैयारी कर लेंगे। तो हमने एक कढ़ाई ले लिया है जिसमें हम डाल देंगे चार बड़े चम्मच तेल। हमने यहाँ नॉर्मल कुकिंग ऑयल का यूज़ किया है। और तेल डालने के बाद हम तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और गैस को हमें मीडियम फ्लेम पे ही रखना है। और जैसे ही तेल गर्म हो जाए हम इसमें डाल देंगे दो तेज़ पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च, दो बड़े इलायची, दो छोटे इलायची और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का। अब हम खड़े मसालों को थोड़ा पका लेंगे और हम इन्हें तब तक पकाएंगे जब तक इनमें से खुशबू ना आनी शुरू हो जाए। तो खड़े मसाले पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच जीरा और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच सौंफ। जीरा और सौंफ को भी हम थोड़ा सा पका लेंगे। जीरा और सौंफ जैसे ही पक जाए हम इसमें डाल देंगे चार प्याज। चारों प्याज को हम बिना पानी के मिक्सी में पीस लेंगे और इस तरह प्याज का पेस्ट बना लेंगे और इसे डालकर हम ले लेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन्हें हम तब तक पकाएंगे जब तक प्याज का रंग हल्का सा बदल ना जाए। तो प्याज अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर काफ़ी ही कम तीखा होता है।
और आखिर में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी। अब हम इन सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और गैस को हमें मीडियम फ्लेम पे ही रखना है। फिर इन्हें मिक्स करने के बाद हम ले लेंगे तीन टमाटर और तीन हरी मिर्च और इन्हें हम मिक्सी में पीसकर इसका प्यूरे बना लेंगे। तो टमाटर मिर्ची को हमने मिक्सी में पीस लिया है, अब हम इसे डाल देंगे और टमाटर प्यूरे डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। टमाटर प्यूरे को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे और हम इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे, वरना ये नीचे से जल भी सकते हैं। और जैसे ही चार से पाँच मिनट हो जाते हैं, हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे और नमक को अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम डाल देंगे आधा कप दही। दही डालकर हमें इसे भी मसालों के साथ अच्छी तरह से मिला लेना है और दही मिलाने के बाद हम इसे पाँच मिनट पकने देंगे और गैस का फ्लेम हम एकदम कम पे ही रखेंगे। और जैसे ही पाँच मिनट हो जाते हैं, हम इसमें डाल देंगे आधा कप पानी। पानी हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि मसाले अच्छी तरह से पक जाए। पानी डालने के बाद हम इसे भी मिक्स कर देंगे और गैस को हम मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। फिर मसालों को पाँच मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें ज़रूरत अनुसार पानी मिला लेंगे। मैंने इसमें एक कप पानी डाला है। फिर पानी और मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हम हाथों से इस तरह मसल के डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और गैस को हम मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। और जैसी ग्रेवी में उबाल आ जाए, हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए अंडे। और अंडे के साथ हमने थोड़ा हरी धनिया भी डाल दी है। फिर इन्हें भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अगर आप चाहो तो इसमें नींबू का जूस भी मिला सकते हैं। फिर हम इसे गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।
आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आप हमेशा ऐसी ही टेस्टी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.